यहाँ हम ये जो चैप्टर नया आज शुरू कर रहे हैं, ये है power sharing. political science का ये एक चैप्टर है। इस चैप्टर में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि पावर को शेयर करना क्यों ज़रूरी होता है और power sharing के क्या बेनिफिट्स होते हैं। इस चैप्टर में दो स्टोरी दी गई है, दोनों स्टोरी को मैं पहले समझाऊँगा, उससे आपको क्लियर हो जाएगा power sharing होता क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों है। सबसे पहले हम स्टोरी शुरू करेंगे। यहाँ पे बेल्जियम एक कंट्री है, बेल्जियम की स्टोरी हम शुरू करते हैं। बेल्जियम एक स्मॉल यानी छोटा सा यूरोप का देश है एंड बहुत छोटा है, हरियाणा से भी छोटा है, आप ये देख लीजिए। इसका जो बॉर्डर है वो फ्रांस से भी टच करता है, नेदरलैंड से भी टच करता है, जर्मनी से भी टच करता है और लग्जमबर्ग से भी टच करता है। इसकी जो पॉपुलेशन है वो वन करोड़ के आसपास है और आधी पॉपुलेशन यानी हरियाणा की जो आधी है उसके बराबर, यानी बहुत कम पॉपुलेशन है, कंट्री हरियाणा के बराबर है लेकिन पॉपुलेशन काफ़ी कम है। इस कंट्री की टोटल पॉपुलेशन में से 59% लोग जो हैं वो फ्लेमिश रीजन में रहते हैं और डच लैंग्वेज यूज़ करते हैं। जो अदर 40% बच गए वो 40% पीपल वेलोनिया में रहते हैं एंड स्पीक फ्रेंच और फ्रेंच भाषा का उपयोग करते हैं। जो बच गया एक परसेंट वो जो है वो बेल्जियंस हैं जो कि जर्मन लैंग्वेज यूज़ करते हैं और यहाँ की कैपिटल सिटी है ब्रसेल्स। 80 परसेंट जो इस कैपिटल में एक अलग मामला है, यहाँ के जो ब्रसेल्स में 80 परसेंट लोग फ्रेंच बोलते हैं और 20 परसेंट लोग डच बोलते हैं। अब आप देखिए एक कॉन्ट्राडिक्शन है यहाँ पर, फ्रेंच लोग कैपिटल में ज़्यादा है, पूरे देश में कम है, जबकि डच लोग कैपिटल में कम है, पूरे देश में ज़्यादा है। अब आप आगे इसको पढ़ते हैं हम इसमें अगले पार्ट में। मेजोरिटी जो फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी है वो बहुत पावरफुल है और रिच है, बहुत पैसे वाले लोग हैं, भले ही वो हैं पूरे देश में कम है, राजधानी राजधानी में ज़्यादा है और राजधानी में उनको काम वगैरह ज़्यादा मिलते होंगे तो पैसे ज़्यादा हैं, तो पावरफुल भी है, रिच भी है। और दूसरी बात, डच स्पीकिंग कम्युनिटी के बाद किसकी बजाय उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट ज़्यादा है, एजुकेशन में बहुत आगे हैं वो उनसे, और डच लोग पीछे हैं। इससे क्या हो गया, tension between Dutch speaking and French speaking शुरू हो गई। 1950 और 60 के बीच में बहुत ज़्यादा हो गया। The tension between the two countries या communities were more acute in Brussels, यानी कैपिटल में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, देश में उतना नहीं था लेकिन कैपिटल में जाकर क्योंकि फ्रेंच ज़्यादा थे, बाहर में फ्रेंच कम थे, इन दोनों के बीच में लड़ाइयाँ होनी शुरू हो गई और ये हर जगह पर लड़ने लगे, माइनॉरिटी में मेजोरिटी, माइनॉरिटी मेजोरिटी की तरह से ये आपस में लड़ने लगे। देखो आप ये इसमें दिखाई दे रहा है कैपिटल का मैप में, कैपिटल में फ्रेंच ज़्यादा है, बाकी में फ्रेंच कम है। अब इसको कंपेयर करते हैं हम श्रीलंका से। श्रीलंका एक देश है जो हमारे पास में है, आप भी जानते हैं सभी। श्रीलंका पीपल में जो है वहाँ पर लगभग 74% लोग सिंगला जाति के या सिंगला भाषा बोलने वाले हैं, जिसको हम सिंगली भाषा भी बोलते हैं, जो श्रीलंका की ऑफिशियल लैंग्वेज है। और जो बाकी 18% हैं वो तमिल स्पीकिंग हैं।
इसके अलावा जो तमिल नेटिव यानी जो इंडिया से गए हुए हैं, जिनको श्रीलंकन तमिल्स कहा जाता है, वो थर्टीन परसेंट के आसपास हैं। तो rest whose forefathers come from India as plantation worker, जो कि प्लांटेशन वर्कर के रूप में वहाँ से गए थे, और ये इनको इंडियन तमिल्स के नाम से जाना जाता है। यानी यहाँ पर दूसरा मामला, यहाँ पर 74 परसेंट सिंगला बोलते हैं, 18 परसेंट तमिल बोलते हैं, और कुछ बुद्धिस्ट भी हैं यहाँ पर, और कुछ दूसरे और भी हिंदू भी हैं, मुस्लिम दूसरे भी मुस्लिम्स वगैरह भी हैं। लगभग सेवन परसेंट क्रिश्चियंस भी यहाँ पर रहते हैं, और ये सब के सब तमिल भी बोलते हैं और सिंगला भी बोलते हैं। अब आप देखिए दोनों में क्या कंडीशन है। What could happen in situation like this? In Belgium, the Dutch community could take advantage of its numeric majority and force its will on the French and German speaking population. अब वहाँ पर डच पूरे देश में तो ज़्यादा थे, बेल्जियम की अगर हम बात करें, भले कैपिटल में कम है लेकिन पूरे देश में तो डच ज़्यादा है, तो वो चाहें तो फ्रांस के लोगों पर या फ्रेंच बोलने वाले और जो दूसरे हैं जर्मन बोलने वाले उनके ऊपर दादागिरी कर सकते हैं। वो चाहें तो अपना रूल चला सकते हैं। जब भी अगर वहाँ चुनाव भी होगा तो मोस्टली कौन जीतेगा? मोस्टली डच लोग, क्योंकि उनका परसेंटेज वहाँ पर ज़्यादा है। तो it could lead to a very messy partition of the country. बहुत अब इसी तरह से दोनों में देखा जाए, अब यहाँ श्रीलंका में मामला बिल्कुल अलग हो गया। श्रीलंका 1948 में एक अलग आज़ाद देश बन गया। जो सिंगला कम्युनिटी था उन्होंने क्या किया, उन्होंने गवर्नमेंट को हमेशा मेजोरिटी को ही वैल्यू देना शुरू किया, और रिजल्ट क्या हुआ, democratically elected government adopted a series of majoritarian. What the meaning of majoritarian? यहाँ पर मेजोरिटी का मतलब होता है जिन लोगों की जनसंख्या मोस्टली 50% से किसी देश में ज़्यादा होती है उसको मेजोरिटी कहा जाता है। तो अब आप देखिए बेल्जियम में मेजोरिटी में आ गए फ्रेंच, सॉरी बेल्जियम में मेजोरिटी में रहे डच, क्योंकि उनकी जनसंख्या 59% है। वहीं श्रीलंका में मेजोरिटी में कौन हो गया, सिंगला बोलने वाले, जो कि लगभग 74% है। तो श्रीलंका वालों ने मेजोरिटी को पावर दे दिया, उन्होंने कहा हम तो मेजोरिटेरियन को फॉलो करेंगे। तो वहाँ पर जो सिंगला ही ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो सिंगला चाहेंगे वही होगा, इलेक्शन भी सिंगला ही जीतेंगे, हर चीज़। 1956 में एक कानून पास करके सिंगला को ऑफिशियल लैंग्वेज इन्होंने बना दिया। इससे डिसरिगार्डिंग तमिल, तमिल लोग नाराज हो गए। तमिल लोगों ने कहा भाई ऐसे कैसे होते, जॉब ने उनके लिए रिजर्वेशन कर दिया, एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, और बुद्धिज़्म वगैरह सबको मोस्टली उन्होंने बौद्ध धर्म ये सिंगला लोग अपनाते हैं, तो बुद्धिज़्म को अपना ऑफिशियल धर्म अनाउंस कर दिया। तमिल लोगों की हर जगह पर डीवैल्यू होने लगी। इस तरह से दो स्टोरी हमने पढ़ा, तो हम ये दोनों स्टोरी से मैं अभी एक बात समझने की कोशिश कर रहा हूँ। ये श्रीलंका का सीन है, आप ये देखिए कम्युनिटी का, मोस्टली आपको येलो येलो कलर दिख रहा है, जो कि सारे के सिंहला बोलने वाले या बौद्ध लोग हैं, बाकी तमिल लोग हैं। अब The Sri Lankan Tamil launched parties and struggle for the recognition of Tamil as an official language. फिर उन्होंने लड़ाई करना शुरू किया। तमिल उनका नहीं भाई आप ठीक है, आप हाँ, ज़्यादा हो अच्छी बात है, लेकिन तमिल लैंग्वेज को भी वैल्यू दो, तमिल को भी ऑफिशियल लैंग्वेज बनाओ, एग्जाम्स इसमें भी होने चाहिए, हम पढ़ना भी चाहते हैं सब कुछ। इन्होंने खूब कोशिश की और लड़ाई करना इन्होंने शुरू किया। तो क्या हो गया, दोनों में लड़ाइयाँ होनी शुरू हो गई। और उनकी डिमांड को सरकार ने बिल्कुल नहीं सुना और फिर 1980 तक आते आते उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ होने लग गई और इंडिपेंडेंट तमिल इलम की इन्होंने एक डिमांड नहीं शुरू कर दी। तमिलनाडु वालों ने कहा कि भाई ठीक है, अगर आप हमें हमारी वैल्यू नहीं देंगे लैंग्वेज को तो हम एक नया राज्य बनाएँगे इंडिपेंडेंट तमिल इलम, जो कि स्टेट होगा जो northern and eastern part of Sri Lanka में हम बनाएँगे और फिर हम आपके साथ बस द डिस्ट्रक्ट जो between the two communities turn into wide spread और फिर लड़ाई शुरू हो गई। It soon turn into civil war. Civil war का मतलब होता है जब एक ही देश के लोग आपस में लड़ते हैं उसको सिविल वार कहा जाता है। As a result thousands of people of both the communities have been killed. बहुत सारे मारे, इधर भी मर रहे हैं, उधर उधर सिंहला भी मार रहे हैं, तो इधर क्योंकि लेकिन सिंहला की जनसंख्या ज़्यादा थी तो हो सकता है वो तमिलों पे भारी पड़े, इसलिए तमिल लोग फिर दूसरे तरीके अपनाने लग गए। उन्होंने फिर आतंकवाद की तरह से एक नया तरीका अपना के, आपको याद हो तो अ, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं श्री थे सॉरी श्री राजीव गांधी जी, उनकी हत्या भी इन्हीं तमिल वालों ने की थी, क्योंकि उन्होंने श्रीलंका गवर्नमेंट का साथ दिया और तमिलों से कुछ रुकने का, लेकिन ये नहीं माने, इन्होंने कहा नहीं हमें अलग चाहिए इसी। तो इस तरह से ये जो है वहाँ पर इन लोगों ने, श्रीलंका वालों ने क्या किया, ज़्यादा जो लोग थे उनका सपोर्ट किया, सिंगला धर्म का सपोर्ट, सिंगला लैंग्वेज का सपोर्ट किया, बौद्ध धर्म का सपोर्ट किया, तमिलों की बेइज्जती की, तमिलों की बात नहीं सुनी जाती थी, हर जगह पे उनको नीचा दिखाया जाता था, तो लड़ाई होना अवश्यंभावी था। तो अगर श्रीलंका की स्टोरी को हम बेल्जियम से कंपेयर करें, बेल्जियम वालों ने क्या किया, बेल्जियम वालों ने एक दिमाग लगाया। उन्होंने क्या किया, डिफरेंट यूज तरीका यूज़ किया। उन्होंने 1970 से 1903 के बीच में एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, चार बार उसके अंदर अरेंजमेंट किए और सबसे बड़ा काम उन्होंने क्या किया, पहला पॉइंट ये देखिए लिखा हुआ है, constitution prescribe that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. Some special laws required the support of majority of member from each linguistic group. यानी उन्होंने ये कहा कि गवर्नमेंट जब भी बनेगी 50-50% बनेगी, सबको बराबर वैल्यू मिलेगी, चाहे जनसंख्या डच की ज़्यादा हो और फ्रेंच की कम हो, और जर्मन तो 1% ही है, लेकिन वैल्यू तीनों को बराबर मिलेगी, किसी प्रकार से हम भेदभाव नहीं करेंगे। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका अलग रूल होगा। स्टेट गवर्नमेंट में क्या हो गया था, स्टेट में जैसे अब कैपिटल में तो फ्रेंच ज़्यादा थे, वहाँ का भी रूल यही होगा कि वहाँ भी दोनों 50-50% पे रहेंगे और इवन then 1% जो जर्मन थे उनको भी उतनी ही वैल्यू मिलेगी। और सबसे बड़ी बात काम, ब्रसेल्स में एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई which both the communities have equal representation. The French speaking people accepted the equal representation in Brussels. अब आप देखिए जब पूरे देश में डच लोग राजी हो गए अपनी पॉपुलेशन ज़्यादा होने के बाद भी 50-50 के लिए, तो राजधानी ब्रसेल्स में क्या हुआ, फ्रेंच भी राजी हो गए, उन्होंने भी कहा ठीक है साहब हम आपको बराबर वैल्यू देते हैं, और दोनों मिलके अच्छे से वैल्यू एक दूसरे को। और इसके बाद भी Apart from the central and the state government there is a third kind of government एक और नई गवर्नमेंट बनाई उन्होंने द कम्युनिटी गवर्नमेंट जो सामुदायिक सरकार थी, इसका काम क्या था? ये किसी भी धर्म के मामले में या अपने जाति की या अपनी लैंग्वेज के मामले में जो भी कानून होता था, वो ये लोग बनाते थे, चाहे डच हो, फ्रेंच हो, चाहे जर्मन स्पीकिंग हो, नो मैटर वेयर दिल, चाहे वो कहीं रहते हो, उनका अगर कोई मामला है वो गवर्नमेंट का उससे कोई लेना देना नहीं, उनका जो फैसला करते थे वो कम्युनिटी गवर्नमेंट करने लग गई और इनकी पढ़ाई, इनकी कल्चर कैसे होगी, क्या करेंगे। और इस तरह से बेल्जियम ने एक इतना बढ़िया मॉडल अपनाया और उसकी वजह से क्या हो गया, द यह लिखा है, इसको आप बहुत अच्छे से समझना, you might find the Belgium model very complicated, है तो complicated, it needed it's very compli, but उन्होंने जिस तरीके से इसको अपनाया, सिविल वार बंद हो गया, दोनों तरफ से शांति हो गई, ना उनको दिक्कत ना उनको, और वो सब मिलके, this is called power sharing. Sri Lanka में सिंहला लोगों ने अपने पावर को शेयर करने से मना कर दिया, लड़ाइयाँ शुरू हो गई। वहीं पे बेल्जियम में फ्रेंच लोग कम थे, डच लोग ज़्यादा थे, मगर डच लोगों ने अपने पावर को फ्रेंच और जर्मन के साथ बांटना स्वीकार कर लिया, बस वहीं पे कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो गया। और आज बेल्जियम पूरे वर्ल्ड के सामने एक बहुत ही अच्छा उदाहरण बन के सामने आया है। मैंने ये दो स्टोरी जो सुनाई, इसमें अब आपको एक चीज़ क्लियर हो गई होगी कि power sharing, power sharing का मतलब अगर किसी एक आदमी के हाथ में पावर हो तो उसका मिसयूज़ कर सकता है, वो कम लोगों पर जिनकी जनसंख्या कम होती है उन पर अत्याचार कर सकता है, सब कुछ कर सकता है। लेकिन अगर पावर को सब में बराबर शेयर कर दिया जाए तो थोड़ा ईजी हो जाता है। बस इसी को अब मैं लेके आता हूँ मेन जगह पर। जैसे अगर कोई हिटलर की बात करते हैं, आपने पिछले साल पढ़ा था, हिटलर के हाथ में अकेले में पावर था, उसने क्या किया आपने देखा। वहीं इंडियन गवर्नमेंट में किसी एक के हाथ में पावर नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट अलग है, स्टेट गवर्नमेंट अलग है, डिस्ट्रिक्ट में अलग सारा काम होता है। हमारा कोर्ट देख लो, सुप्रीम कोर्ट अलग है, डिस्ट्रिक्ट स्टेट कोर्ट अलग है, जिसको हाई कोर्ट्स के नाम से जाना जाता है, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स अलग हैं। तो पावर को शेयर, जितने ज़्यादा लोगों के हाथ में पावर होगा उतना ही उसका मिसयूज होने के चांस कम हो जाएंगे। This is called power sharing. अब इससे आगे का जो पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे। Thank you.